के आज़पन वाइलिशी की क्लास के अंदर पार्ट ग्याराथ से शुन करते हैं पाधिकों में शुशन तो शुशन का सामने अर्च आपको पता है कि क्या होता है यानि ऑक्सिजन एंटेक्ट अंदर ना कार्वन डियक बहाने लाँ लेकिन वास्ता में शुशन की जो में परिभाशन के क्या होती है कि सजीज की कोशिकाव में होने वाली यहें किरिया है जिसमें उच उच उर्जय वाले जटिल कार्वनिक प्रदातों का विभटन सब्टन तोट जाते हैं और प्रदने की पश्य उससी के निकलती है उच निकलती है और कार्वन रजय निकलती है इसमें उख्षीजन का उपयोग किया जाता है ठीके वास्ता में शुशन के ताइओ था है कि अभी हम जो ऑक्सिजन लेते हैं उस उक्सिजन का अपने श्रीव के और दुविर प्राइका तिय ने प्रेवतschool है अब शोशं की कीरिया चींदर जो भी तरोनिक के अंड़ों का उप्योग चानलिक कियानथा है उसको पर क्याते है ohh Shosun के कीरिया था क्या हातेAB unsure कि कीसरेशन की कीरिया में जिन प्यधातों का उप्सीकन होता है उसको पर कहते है शोषन के किल्याधार इस शोषन के किल्याधार कार्भोहाइड़ेट होते ही हो सकता है रोटीन और वसा लेकिन मुख्य रुष से शोषन का प्रभुट किल्याधार क्योंता है कार्भोहाइड़ेट इसको अपन कहते हैं प्यात्वमिक किरिया है कार्गो हाइडेट से जो शोषन की किरिया होती है उसको अपन कहते है प्लावी शोषन अगर कार्गो हाइडेट अनुपस्तित है उस इस्थितिक की अंदर वसा का और प्रोटीन से भी क्या होता है एक है अ्चन होता है और बसा और प्रोटीन से जो चोहां की अभी के लिया उति है इसको मस बैन कहते है चीजड़ी शोषन काजगी ईटि SE चोहां अक्रफां राम वास्था के अंडर सामने आश्फ़ां में कार्फाहं गोस्थां से शोषन की के लिया होती रएती है लेकिन भुखपरी की सरमें, बिमारी की सरमें अपने शरीक के अंदर के होता है, चीब तर भी शोषन भी होता है. अब ऑखिजन की उबस्तिती और अनुबस्तिती के अधायक पर अपन शोषन को दो खावु में बाडते हैं. अक्सिशेशन या वायो फॉषन, दूसरा अक्सिशेशन या आपने शोषन, जया है कि उबस्तिती की यहां पर ऑखिजन की उपस्तिती आपर अउशा ने उती है, इन दौनर के अला अंतर लिखहीकर आता है, दो नमर का तो फिस आपकी अंतर आती भुख इतने है पैर्षूत Christmas करना है। पास ने एैयोगा कि disent कि ऑसिजय न शटरा है। शटरा हैétais उक्षिजिन उपस्थित नहीं जयती है। ऑसिषयोषय कोशी करके माई्क्रविया में में होता है। अनाकसिषयोषयषय करना है कोशी का के कोशी का ढविया न श compression है। जिसके फसर्व र समषण बनता है और अंत्या का माथा में उत्फती होती है अब ये प्रेश होता है किजिता ये शवशन की अभीक्रिया है तो हमारे शवशन इस्थल पीजिते शुशन की संपूल Nah precisamente होती है वो इस्थाल था कोशीका का मित्रोपार्डॉक्रिया अब कोशीका की अंदर, जो कोशीका दव्य होता है, वहाँ पस तो क्या होगा? अब कोशीका के माइटोकणर्या में होता है. आप आपको समाइट्रो कर गए कि सामरे जानकरी होना होशब होता है माइट्रो कॉर्णियों को आप पूर क्लासों पड़ चुके हैं इसे अपर कोशिका का क्या कहते हैं पावर हाउस कहते हैं माइट्रो कॉर्णिया एक जोहरी जली एक क्या होता है इसकी बहारी चली होती है और अंदर वाली चली की विशिषता होती है कि इसकी अंदर इस तरह अंगुली नुमा उभार होते हैं जिसको अपर क्या कहते हैं किस्टी के अब किस्टी के ओपर छोटे-छोटे से कंड लगे रहते हैं जिसे अपर कहते हैं ऑक्सिसोम लगे रहते ह वहां अगय किया होता है? कोशिक बोचे पिधातों का गुचा निकलती है और गुचा संचित की जाती है Mitrokondia में जो गुचा संचित की जाती है वो गुचा ATP की रूप केंदर संगे की जाती है ठीके? अब इसके बाद गयाता नेक्स टॉपिक आता है आक्सी शैः की किरियावेटिल के अंदर मुख्यन अधार अपन को लेते हैं ग्लूकोज का एक अनुखिया करता है। पाईः मडिके दो अनोखिय अंदर परिभ्रतों हो जाता है। ये किरिया क्या चैलाती है गांफिलेसिस केलाती है अब इसके पश्चा जो पाइरुबिक अबल वनता है वो कोशिकाओं के माइक्रो कॉर्णी आचलना जाता है वहाँ पे जाने के पर इसका पूर अप्सिकरान होता है जिसके पर सब्सक्राइब कार्बन जर्ण और उर्जा क पती होती है इसको अपन हागे स्थार देपड़ेंगे अपन इसके पर क्या करें दिक होती है एक का आप्सका पासरेइक डिकरण जो पेहले बाली वीडियो में देखा था कि लूकोस का एक अरुंदिस्छ पास्पेड के घर परिवर्त्य तो गया था औरूपकॉस इक्स पा कि जो ग्लुकोस फास्टोर लेकर हो गिया है उस ग्लुकोस के आनुकर क्या होता है फास्टोर लेकरन ये बाद की प्रेटिया प्रेड़ा हो जाते हुए इसमें जो ग्लुकोस 1,6-diphosphate था ग्लुकोस नहीं हाता है ना सब इसमें प्रेक्टोस प्रेक्टोस 1,6-diphosphate एर्डोलेस एंजैल्स की उपस्थिती के अंदर तीन प्रेथार्टों के दो प्रेथार्टों में परिवर्टिस हो जाता है जो कि दौनों तीन कार्वाले योगिक होते हैं पीजी ए का फूरा होता है वास्तो ये एल्ली हई और गुसा कहता है ना था है दाइय्स हाई एठ्योक्सि एसीटों पास्विर्ड ये इसको ऑक्सीखरन होता है, जब PGA का branング होता है, तो फेन धो 16 तो औरूसीं कोंड रूसंगर हिससा और दिर्वाद कर दफ हो धा फीन हान्थ पर विस्त वरहा प्षय काactions पर लेकिन आपको लिखना पड़ेगा किम sexually के अनों से पाइनुबिक अमलिका निर्वान किस प्रकार होता है तो ये के लिए होड़ी याद करने वाली है इसके इसको step by step up क्या करना पड़ेगा याद करना पड़ेगा कि अब इसमें क्या होता है जो 3 PGA होता है और पास्पोरिक अमलिक के साथ मिश्कर अगर अगर अपर नाम याद होता है तो बैटर है इनके साब बूल जाते हो तो आपको ठाले नहीं चोड़ना इसके उपर आपको त्याली देना है एंजैस तीके अब आपके आपके क्या बन गया वन फ्री डाइल्फी अल के 2 अणों कर निर्माण हो गया अगली अब लिकेना किस पर होगी इन दोनों अणों कर गया आप वन फ्री डाइब पी आपके 2 लौत धी थीडिनीज है किसे बतल जाते ही है निर्माद उता है। अब इसके उपार बापस अभी कि दिया होती है किस पस्तिती में पासो ग्रीसो फिंटेस इंजाइम्स की पस्तिती में इसमें निकल जाते हैं और किसका निर्वाण प्रकर है। तूपIEक कि पस्तिती में किस पें कर्वाण होता है। और यहीं इसको देखें तो आपको खोडब सा जाती लेगेँगा। यह जोगी तो दो दीम बार पड़ोगी तो आपको याद हो जाएगा। अगली होने क्या बन जाता है इसका शीरयगारा बन जाता है और फेकर-भीकथे Second Unувати अभीक्रिया में आटी कि अभीक्रिया उने पीर में आप अगृ-भीक्रिया फेट इसकी को फेड़ा किया है फिर दो पाइली हमे के अंदर इसका बीडनाता है, मात्रा दिथा को जाता है , और इसके बस्तों सवे को जोई चार अडूप इसका निर्मार का का थै, constantly प्रवेश्ट करता है तो इसके पर शरूप यहां पर नहीं बना यह अगले तर्शन प्रवेश्ट करेंगे जब आजी की सक्षार पढ़ेंगे तो जब इस इलेक्ट्रों परिवेश्ट करता है तो इसके पर शरूप यहां पर शेवट एटिपी का और निर्वाण हो जाता है तो कुल मलाके इस अधिकरिया के अंध में जाथ के अंध में आखड़ों एटिपी करिदा होता है यह पूली अधिक्रिए और इप्रसटिय की आणना कदेल के इसमेहिए नहीं बन रही किह आखलोद्च में बन में पर यूए आमके होगता है तो पायरूइक आपनो अलग लग परिस्क्तितों में उसका पेड अलग लग चरिकी से क्या उता है इसका रुपाल चान होता है जो पर नेक्स वीडियो के इंदा करने अगुस्तुमें का्या और है फिरों कि इस खमने में पड़ाता यूज़कोजी आपने में पड़ाता है। रिफल कर नंपर अग यड़़वी के अऊकिकरण ऑपोषी करते हैं । मेत्रोंग्य की अब जो प्रवेश करता है तो पारामी के एक कारवन परवाणों तो एक अप्साइड के रूप में आपसी क esos की खुल किते हैं आपक्सा करुंद Key करण की अभी में किया किते हैं । installing a कारण परवाण में इसे तूटकर दो कारण परवाण के रूप में परिवर्दिक हो जाते हैं यह अभी के लिए पाइविद दी हाइड्रिजिनेस की अभी की एन्लेंस की पस्तिटी के जाद होती है अब यह दो कारण वाला कारण की हाइड्रिजिनेस को एन्लेंस एक साथ मिल्टर किसका निवाण करता है यहां पर कॉर्प में पूर अभी के लिया है क्योंकि इस तोफन के लिए योसत की लिए लिए जब तक अधार्थी के अंदर प्रवेश नहीं कर पाएगा यानि इसका पून ऑक्सी करना अभी संभब नहीं है कर सकता है जब तक संभब नहीं कि अधार्थ के लिए पांच कारतों की उपस्ति आफार्शक होती है इन कार्पों के नाम लिखेंगे इसमें भी आते हैं, तो आप इसको नोग क्या लेना, QNH-A, N-E-D-Glust, Magnesium-I-N, Lipo, इक आप इसको पर चॉट के दर N-E-B केते हैं, T-B-P, Thymine, Pyroposphate, ठीचे, अब इसके पर नाम सबूँ, दो पाइड़ोमिक अमने का अप्सिकरण होने की क्या बन जाता है, मैट्रोपॉंटिया के अदर, N-E-C, N-E-D-H-2 के दो वणूँ, और कार्जनल अप्सिकरण की दो अभोकत हैं, हो जाता है, और ही जब इसकी ही सारी अभिक्रिया की खोश किसने करी थी, प्यूंकि इसकी खोश करी थी, N-E-C, नामा प्रिगाड इसकी कर जाते हैं, क्राज़ चेकर भी कहते हैं, इस अभिक्रिया की फर्स लूप, बनने मारा प्रखा मुदपाद काथा है, सेटी का होता है, इसके इस चेकर पापाद सेटी कमरिशन की खोश कर भी कहते हैं, और इसके अंदर जो S-P, O-N, A के होता है, वो त्री काजोग स्लिक, इस इसके इस पापन के कहते हैं, त्री काजोग स्लिक चेकर भी कहते हैं, तो आपकी एक्जाम के इनर आपका रखी केवन आईल सेटी कमरिशन के बारे को बताईए, जब ग्राप चेकर के बारे को बताईए, तो अपन इसको तीनो का पन एक इनात के साथ जादे हैं, और इसके परशाद बने मुझी साथी अभी केरिक वहाँ ज़्यादा देल होके हैं, और फोड़ इसी बुष्टिज हैं, तो आपको पर इसके किताब अपने अपने बुख को एक बार खोलता देखना, सबसे परिया के अफरे क्या होगी इसके इसके इनर, सिप्टिक अम्ल का निर्मा आपको पूर्ष्टिक अम्लिक इसके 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 आइसो शिट्टिक अम्रिका निर्वान होगा तो सिट्टिक अम्रिका निर्वान करता है। इससे अधिवाली एब्लीजिए अपन नेक्स्ट वीडियो में देखिए। यूपोस का फास्टों भी करक, इसमें लूपोस का एकड़ू, ATP के एकड़ू की साथ जोड़कर, इसमें बदल जाता है, लूपोस जिक्स फास्पेट भी बदल, आप प्रतिख हमी ख्रयाँ किसी उपस्टिती पर्चिती हें, हर अभिक्रिया में एंजेम्स के नाम अलग-अलग होते हैं, यादि आपको याद हो सकता है तो आप नाम याद कर लें, नहीं तो उसके उपर सीधे लिख दें एंजेम्स जैसे कि अभिक्रिया कौस एंजेम्स के हो हीगी, हेक्सो काई稲ेस एंजेम्स और मेगनिषंचयम आएन ङुपस्किति में, ग्लूकोस के का नयमाट होता है glucose 6-phosphate अर्गी जो glucose 6-phosphate होता है दूसर एंजयम चाहता है isomerase इसकी पस्किती में बदल जाता है fractose 6-phosphate fractose 6-phosphate बापस ATP के आड़ो के साथ में इसकार phosphofractokinase enzymes और magnesium ion की पस्किती में बदलता है fractose 1-6-diposphate तो इस तीनों अमेक्रिया में लाकर कैसे लाती है glucose का पास्वो रिलिटरन्ट के लाती है